गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स तो कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा था कि हमारे हीरो जैंग ने उन डेविल से फैंग को वहाँ बचा ही लिया था। और जब वो खुद मैंग चोंग से वहाँ फाइट कर रहा होता है तो मैंग चोंग उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा भारी पड़ने लगता है। इसलिए जैंग तुरंत ही एल्डर तियान को यहाँ अपनी मदद करने के लिए बाहर बुला लेता है। और वहीं लास्ट में जैंग खुद ही अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी का यूज़ कर उसके उस खतरनाक से हैमर को वहाँ ब्लॉक कर देता है। अब आगे जहाँ हम इस एपिसोड की शुरुआत में मिस यू को देखते हैं, जो अपने डायमेंशनल क्यूब का यूज़ कर जैंग और जियो को बचाकर यहाँ से लेकर जा रही होती है। वहीं उनका पीछा वो डेविल्स कर रहे होते हैं, पर वो उन्हें वहाँ नहीं पकड़ पाते और वहीं रुक कहते हैं कि हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। वहीं इधर कुछ देर बाद मिस यू उन दोनों को लेकर ह्यूमंस के सेक्रेड लैंड में आ जाती है। तभी वहाँ जियो जैंग को देखते हुए कहती है कि तुम तो वहाँ मैंगचोंग के काफ़ी खतरनाक से अटैक से बाल बाल बच गए तो क्या तुम अभी यहाँ ठीक हो? अब ये सुनकर जैंग वहाँ कहता है कि हाँ मैं ठीक हूँ और मैंने उसके उस अटैक को ब्लॉक करने से पहले ही उसकी ट्रू एसेंस को रिफाइन कर खुद के अंदर ले लिया था, इसलिए मैं अभी बिल्कुल ही ठीक हूँ। साथ ही तुमने यहाँ मेरी काफ़ी मदद करी, इसलिए इसके लिए थैंक यू. अब यह सुनकर जियो कहती है कि अगर ऐसी ही बात है तो तुम यहाँ आराम करो, मैं अब यहाँ से चलती हूँ। साथ ही मुझे उम्मीद है कि ह्यूमंस का सेक्रेड लैंड यहाँ और भी जल्दी डेवलप हो जाएगा। अब इतना कहते ही वो यहाँ से चली जाती है। अब उसके जाते ही मिस यू वहाँ जैंग से कहती है कि अब हमारे अगले प्लान के मुताबिक हमें अब डेविल्स के ऊपर वॉर का ऐलान कर देना चाहिए। अब यह सुनकर जैंग वहाँ कहता है कि हाँ मुझे जल्दी से जल्दी उनके सेक्रेड लैंड के ऊपर कब्जा करना होगा ताकि मैं उनके टेलीपोर्टेशन फॉर्मेशन का इस्तेमाल कर डिवाइन कॉन्टिनेंट में वापस जा सकूं। अब इतना कहते ही हम वहाँ देखते हैं कि जैंग ह्यूमंस के सेक्रेड लैंड का लीडर होने के नाते डेविल्स के सीक्रेट लैंड के लीडर से कहता है कि मैं यहाँ ह्यूमंस और डेविल्स के बीच में वॉर का ऐलान करता हूँ। पर इतने में ही यहाँ पर टावर ऑफ़ सेन की स्पिरिट आ जाती है और जैंग के इस ऐलान को एक्सेप्ट करते हुए कहता है कि दोनों सेक्रेड लैंड के बीच की ये वॉर को यहाँ एक्सेप्ट कर लिया गया है, इसलिए एक दिन के अंदर सेक्रेड लैंड की प्रोटेक्टिंग फॉर्मेशन यहाँ ऑफ़ हो जाएगी, जिस वजह से दोनों सेक्रेड लैंड के लोग एक दूसरे के सेक्रेड लैंड में जा करके वॉर कर सकते हैं और जो भी अपने सामने वाले साइड के सेक्रेड लैंड के लीडर को हराएगा वो सेक्रेड लैंड उसका हो जाएगा। तभी अब हमारा सीन यहाँ चेंज हो जाता है और हम डेविल्स के सेक्रेड लैंड को देखते हैं। तभी हम वहाँ देखते हैं कि ह्यूमंस और डेविल्स के बीच में वॉर होने का ऐलान होने की वजह से डेविल्स के लॉर्ड अपनी कल्टीवेशन को खत्म करके बाहर आ जाते हैं। उसे देखकर सभी डेविल्स वहाँ उसे रिस्पेक्ट दे रहे होते हैं, लेकिन डेविल्स का लॉर्ड गुस्से में होने की वजह से उन लोगों को वहाँ अपने स्पिरिचुअल प्रेशर की मदद से प्रेस कर रहा होता है और गुस्साते हुए कहता है कि तुम लोगों के रहते हुए मेरा बेटा यहाँ जान से मारा गया और दूसरी तरफ़ तुम लोगों के हाथों से वो सेक्रेड फ्रूट भी चला गया, जिसके बाद अब एक इंसान के यहाँ इतनी हिम्मत हो गई है कि वो डेविल्स के साथ में वॉर करने का ऐलान कर रहा है। इसलिए मुझे लगता है कि अब तुम जैसे बेकार लोगों को मैं यहाँ अपने पास नहीं रख सकता हूँ।
अब इतना कहते ही वो वहाँ उन लोगों को टॉर्चर भी कर रहा होता है, जिस पर मैंगचोंग वहाँ उनसे माफ़ी मांगते हुए कहता है कि डेविल लॉर्ड प्लीज़ आप हमें यहाँ माफ़ कर दीजिए, क्योंकि हम तीन दिनों के अंदर डेविल्स के सीक्रेट लैंड को यहाँ जीतने की कोशिश करेंगे। और यह सुनने के बाद भी वो लॉर्ड वहाँ उसे नहीं छोड़ता है, इसलिए मैंगचोंग वहाँ फिर से कहने लगता है कि हम बस एक दिनों के अंदर ही ह्यूमंस के सीक्रेट लैंड को जीत लेंगे। वहीं इधर वॉर लॉर्ड के ऊपर भी वो स्पिरिचुअल प्रेशर वहाँ काफ़ी ज़्यादा भारी पड़ रहा होता है, इसलिए वो वहाँ तुरंत ही कहता है कि मैं वहाँ फैंग को जान से मारने के साथ साथ Luo Zheng को भी वहाँ जान से मार करके आपके पास लेकर आऊँगा। अब ये सुनकर वो डेविल लॉर्ड वहाँ शांत हो जाता है और उन लोगों को वहाँ छोड़ देता है, जिसके बाद वो वहाँ सभी डेविल से कहता है कि तुम सभी लोग यहाँ तैयार हो जाओ, क्योंकि मैं खुद उनके सेक्रेट लैंड को यहाँ जीतने के लिए उनसे फाइट करने को जा रहा हूँ। अब इस पर वो सभी डेविल्स वहाँ उन ह्यूमन से फाइट करने को तैयार हो जाते हैं और कहने लगते हैं कि हम उन्हें यहाँ मार डालेंगे, हम उन्हें यहाँ बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। तभी अब हमारा सीन यहाँ चेंज हो जाता है, जहाँ हम ह्यूमंस के सेक्रेट लैंड को देखते हैं। तभी वहाँ मिस यू जैंग को बताते हुए कहती है कि डेविल लॉर्ड की cultivation level white perfect world के पीक पर पहुँच गई है, जबकि मैं तो अभी व्हाइट परफेक्ट रियलम के फ़र्स्ट लेवल पर ही हूँ। अब यह सुनकर जैंग वहाँ कहता है कि फिर भी मेरे पास उन लोगों को हराने का एक प्लान है। पर तभी इतने में ही हम वहाँ देखते हैं कि यहाँ पर ढेर सारे ह्यूमंस को लेकर जियान आ गया होता है और सीधे सीधे वहाँ जैंग पर अटैक कर देता है और कहता है कि क्या तुम यहाँ पागल हो गए हो जो तुमने यहाँ डेविल्स के ऊपर वॉर करने का ऐलान कर दिया। पर इस अटैक को जैंग वहाँ ब्लॉक कर देता है, जिस पर जियान वहाँ इमोशनल होते हुए कहता है कि हम लोगों ने ह्यूमंस के सेक्रेट लैंड को बनाने के लिए तुम्हारी यहाँ काफ़ी ज़्यादा मदद करी है, जिस वजह से यहाँ के इंसानों को अब जीने की एक उम्मीद मिल गई है। लेकिन तुम वॉर का ऐलान करने के बाद में अगर हार जाते हो तो ये सभी ह्यूमंस यहाँ बेकार में ही मारे जाएँगे। अब यह सुन जैंग वहाँ फैंग से कहता है कि आखिर में आपको क्या लगता है, हमें यहाँ क्या करना चाहिए? जिस जिस पर फैंग सबसे पहले वहाँ जैंग को थैंक यू कहता है अपनी जान बचाने के लिए, जिसके बाद वो वहाँ ह्यूमंस को दिखाते हुए कहता है कि ये ह्यूमंस यहाँ काफ़ी लंबे समय से कमज़ोर हैं, इसलिए हमें उन्हें उल्टा प्रोटेक्ट करना होगा। कि जहाँ तक मैं जानता हूँ तो उन डेविल्स को यहाँ एक दिन में नहीं हराया जा सकता। अब ये सुनते ही वो ह्यूमंस वहाँ एक साथ ही अपने घुटनों पर झुकते हुए कहते हैं कि हम लोग यहाँ फिर से डेविल्स के गुलाम नहीं बनना चाहते हैं, इसलिए लॉर्ड आप यहाँ इस वॉर को खत्म करने के साथ साथ उन डेविल्स से यहाँ हमें ज़िंदा छोड़ने की रिक्वेस्ट कीजिए। अब यह सुनते ही जैंग को वहाँ काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ जाता है, जिस वजह से यहाँ का मौसम भी बिगड़ने लगता है। पर फिर भी जैंग वहाँ खुद के गुस्से को शांत करते हुए कहता है कि तुम लोग शांति से रहने के लिए अपने घुटनों पर आ गए हो और उम्मीद कर रहे हो कि जो लोग स्ट्रांग है वो लोग यहाँ तुम्हारे लिए फाइट करे, इसलिए मैं तुम्हें यहाँ बता दूँ कि तुम्हें यहाँ शांति से रहने का मौका तभी मिलेगा जब तुम यहाँ खुद ही स्ट्रांग बन जाओगे। अब यह सुनकर वो ह्यूमन वहाँ कहता है कि लॉर्ड हम यहाँ अपनी जान को दाव पर लगा कर भी फाइट करते हैं तो हम यहाँ हार ही जाएंगे क्योंकि हम यहाँ उतने ज्यादा स्ट्रांग नहीं हैं। अब यह सुनते ही हम वहाँ देखते हैं कि जैंग इंसानों की पावर को दिखाने के लिए तुरंत ही वहाँ एक अटैक को रेडी करने लग जाता है, जहाँ वो अपने काफी बड़े से स्पिरिचुअल स्वॉर्ड को बाहर निकाल लेता है और यहाँ पर एक अटैक कर यहाँ के खराब मौसम को साफ कर देता है। जिसके बाद हम वहाँ देखते हैं कि इस वजह से उन सभी ह्यूमंस के सोल यहाँ बाहर आ जाते हैं। अब यह देख कर जैंग वहाँ उन लोगों से कहता है कि डेविल्स इमॉर्टल नहीं है, इसलिए हमारी सोल पावर उनसे फाइट करने में हमारी यहाँ काफी ज्यादा मदद कर सकती है। अब इतना कहते ही हम वहाँ देखते हैं कि जैंग इन सभी लोगों की सोल पावर को इम्प्रूव करते हुए वापस से उन सभी के बॉडी में डाल देता है और कहता है कि अगर तुम लोग यहाँ शांति से जीना चाहते हो तो तुम लोगों को यहाँ खुद ही स्ट्रॉन्ग वन फाइट करना होगा। अब इस पर हम वहाँ देखते हैं कि धीरे धीरे कर कर वो सभी ह्यूमंस वहाँ मान जाते हैं उन डेविल से यहाँ फाइट करने को। अब उन्हें देख कर फैंग भी वहाँ उन्हें मोटिवेट करते हुए कहता है कि मैं भी यहाँ इंसानों के लिए फाइट करूंगा और तब तक नहीं रुकूंगा जब तक मैं यहाँ उन लोगों को जान से ना मार डालूं। अब ये सुनते ही उन सभी लोगों के अंदर काफी जोश आ जाता है और वो सभी वहाँ डेविल से फाइट करने को रेडी हो जाते हैं। और तभी अचानक से मिस यू वहाँ जैंग को दूर से देखते हुए कहती है कि ब्रदर Luo Zheng कहीं वो इंसान तो नहीं है जिसे तुम यहाँ ढूंढ रहे थे। पर तभी अब हमारा सीन यहाँ चेंज हो जाता है, जहाँ हम सेक्रेड ट्री का सीन देखते हैं। तभी वहाँ के डेविल्स ह्यूमंस के सेक्रेड लैंड में जाते हुए कहते हैं कि अब उन लोगों के प्रोटेक्टिव फॉर्मेशन यहाँ हट गए हैं, इसलिए हमें जल्दी से जल्दी जाकर ह्यूमंस के लॉर्ड को मारना है। अब इतना कहते ही वो लोग यहाँ से जाने लगते हैं। तभी इधर ह्यूमंस के सेक्रेड लैंड में फैंग और जैंग दोनों ही अपनी अपनी बटरफ्लाई को बाहर निकाल मिस यू को दे देते हैं, जिस पर मिस यू वहाँ उनके साथ में कुछ करते हुए कहती है ये दोनों ही बटरफ्लाई मेरे ब्रदर के ट्रेजर हैं, जिस वजह से इन दोनों को यहाँ कंबाइन करने के बाद हम जुआन मिंग केप के अंदर जा सकते हैं। अब इतना कहते ही वो वहाँ उन दोनों ही बटरफ्लाई को कंबाइन कर देती है, जिसके बाद वो वहाँ कहती है कि जुआन मिंग केप के खुलने के बाद ये बटरफ्लाई यहाँ के आसपास के लोगों को खुद ब खुद वहाँ टेलीपोर्ट कर देगी और इनकी भी एक लिमिटेड रेंज है, इसलिए हमें यहाँ कुछ भी करके उन डेविल्स के आर्मी को इसके अंदर लाना होगा। और तभी अचानक से ही यहाँ पर वो डेविल्स आ जाते हैं और उन ह्यूमंस के ऊपर अटैक करने को यहाँ से आगे बढ़ जाते हैं। अब उन्हें आगे बढ़ता हुआ देख जियान अपने कुछ लोगों के साथ उनसे वहाँ फाइट करना स्टार्ट कर देता है, जिसमें वो ह्यूमंस भी वहाँ उन्हें काफी अच्छी टक्कर दे रहे होते हैं, क्योंकि उन्हें यहाँ खुद की लड़ाई खुद ही लड़नी थी। और तभी कुछ देर बाद यहाँ पर वो डेविल लॉर्ड भी आ जाता है, जो वहाँ जैंग को देखते ही सीधा उसके ऊपर ही अटैक करने को यहाँ से आगे बढ़ जाता है। पर उसे ऐसा करता हुआ देख जैंग के सामने वहाँ फैंग आ जाता है और अपनी म्यूजिकल वेपन की मदद से उस पर वहाँ अटैक कर उसे ब्लॉक कर देता है। और फिर भी वो डेविल लॉर्ड वहाँ किसी तरह से उस अटैक से बचकर जैंग पर अटैक करने के लिए उसके पास चला जाता है। और यह देखकर जैंग अपने स्वॉर्ड को बाहर निकाल उसके अटैक को वहाँ ब्लॉक कर देता है और मिस यू से वहाँ कहता है कि तुम जल्दी से जल्दी जेड बटरफ्लाई को यहाँ एक्टिवेट कर दो। हम ये सुनकर मिस यू वहाँ उन्हें एक्टिवेट करने में लग जाती है, पर डेविल लॉर्ड इस बात पर वहाँ ध्यान नहीं देता और जैंग से सीधे सीधे कहता है कि ह्यूमन लॉर्ड, मैं यहाँ देखना चाहता हूँ कि आखिरकार तुम्हारी हड्डियों के अंदर यहाँ कितनी ताकत है। अब इतना कहते ही वो वहाँ एक पाम अटैक को रेडी करने लग जाता है और सीधा उससे जैंग के ऊपर वहाँ अटैक कर देता है। पर हमारा हीरो जैंग उसके इस अटैक को वहाँ एक ही झटके में डिस्ट्रॉय कर देता है और कहता है, आज हम इंसान यहाँ तुम सभी डेविल्स को जान से मार डालेंगे और तुम्हारे सेक्रेड लैंड पर कब्जा भी करेंगे। और तभी इधर मिस यू उन जेड बटरफ्लाई को वहाँ पूरी तरह से एक्टिवेट कर देती है, जिस वजह से हम वहाँ देखते हैं कि उसकी रेंज में आने वाले सभी डेविल्स और सभी लोग जुआनमिन केव के अंदर टेलीपोर्ट हो जाते हैं। पर कुछ डेविल्स यहाँ से काफी दूर खड़े होते हैं और वो ये देखकर यहाँ पर काफी ज्यादा हैरान हो रहे होते हैं कि उनके सभी साथी तो यहाँ से गायब हो चुके हैं। तभी अब हमारा सीन यहाँ चेंज हो जाता है, जहाँ हम जुआन मिंग केव को देखते हैं। पर तभी हम वहाँ देखते हैं कि एक तेजी से स्पिरिचुअल लाइट यहाँ से होकर कहीं जा रही होती है, जिसे देखकर जुआन मिंग केव के बाहर काफी सारे डेमोनिक बीस्ट वहाँ एक्टिवेट हो जाते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम उन सभी लोगों को देखते हैं जो जुआन मिंग केव के अंदर आ चुके होते हैं। तभी अब जैंग वहाँ उन सभी लोगों को बताते हुए कहता है कि हम सभी लोग यहाँ जुआन मिंग केव के एनवायरनमेंट का फायदा उठाते हुए उन डेविल्स को यहाँ हरा सकते हैं। पर तभी वो जेड बटरफ्लाई वहाँ जैंग को चूज करते हुए उसके कॉन्शियस माइंड के अंदर चली जाती है। अब यह देखकर मिस यू वहाँ अपने मन में सोचने लगती है कि जेड बटरफ्लाई ने तो जैंग को चुना है, इसलिए ब्रदर क्या तुम्हें यहाँ इसकी ही जरूरत है। तभी अब प्लान के मुताबिक फैंग वहाँ कहता है कि मैं उन डेविल्स के पास जाकर उन्हें वहाँ उलझाऊंगा और उन्हें वहाँ किसी और ही रास्ते की ओर लेकर जाऊंगा। वहीं जियान इन कमजोर लोगों को कहीं जाकर छुपा देगा। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड एंड होता है फ्रेंड्स। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.